कि नमस्कार दोस्तों बिंदी नुजय फैस्ट में आपका स्वागत है दोस्तों आम आदमी पार्टी से जूली हुई एक बहुत बड़ी खबार आ रही है जो पब्लिक से डिरेक्ट जूली हुई चीज है और नैतिक्ता को दिखाती है कि कौन किस हिसाब से रहता है क्या किस न और कैसे पब्लिक लाइफ में रहने के बाद कोई कैसा हो सकता है पूरा न्यूज को समझते हैं दोस्तों तसल यह जो न्यूज आ रही है यह दिल्ली हाई कोड से न्यूज आ रही है और इसमें दिल्ली के मुख मंत्री अर्विन केजरिवाल जी को लेकर के एक टिपड़ी क कोमेंट करी गई है दिल्ली हाई कोड के द्वारा कोमेंट यह करी गई है केजरिवाल जी के लिए कि केजरिवाल जी को नेशनल इंटरस्ट से कोई लेना देना नहीं है इनको अपना इंटरस्ट देखना है यह बहुत बड़ी कोमेंट है कि इनको पावर इखटा करके रखन यह कुमन्ट आखिर करी क्यों दिली हाइगोड ने अर्विन के जीवाल के लिए दोस्तों बात दसल क्या है कि दिली में जैसे दिली शरकार है ऐसे MCD में भी आमादी पार्टी की ही रूलिंग है तो जैसे दिली के स्कूलज होते हैं गस्त विसे MCD स्कूल है अब नया सेसे श्टार्ट होगे है जो नया सेसे श्टार्थ हुआ है तो उसमें बच्चों को फ्री में किताबें दी जाती है किताब इस्टेशनरी चारी बच्चो गुद्द दी जाती है तो इस साल क्या हुआ कि उन बच्चो को स्टेशनरी वगएरा नहीं दी गई जब दी नहीं गई स्टेशनेरी तो इसके लिए एक NGO है सोसल जियूरिस्ट इसका नाम है उसके वकील असोक अगरवाल जी है इन्होंने एक PIL डाली और हाई कोर्ट ने उस पे सुनवाई करी और हाई कोर्ड ने दिल्ली सरकार ते ये पूछा दिल्ली सरकार के वकील से कि आखिर ये क्यों नहीं हो पा रही है तो उन्हों ने दिल्ली सरकार के वकील ने ये बात बोली कि अर्विन केजरिवाल जी जेल में है इस इस रीजन से दिल्ली सरकार में कोई डिसीजन नहीं हो पाया और उनको किताबें नहीं किती गए केस दोस्तों यह MCD का है दिल्ली सरकार का नहीं लेकिन वकिल साब ने बोल दिया वहां पर अमानी पर्टी के वकील जो दिल्ली सरकार के बेसिकली वकील थे लेकिन उन्होंने बाद इस हिसाब से रखी जैसे कोई कहता नहीं दया दिखा नहीं कि साथ हाई कोड दया दिखा दे उनको बेल दे या कुछ ऐसा कुछ मलब आ जाए पाइंड में बेसिकली वहां पेचारा ब चुछ रखना है यह चीज दिल्ली की होई कॉर्ट में भी बात बोली दोस्तों अब आपको यह समझना होगा कि यह रीजन के राग क्यों नहीं दिया गया यह तो दिल्ली के दिल्ली सरकार के जो वकीले उन्होंने बोला और आम आदमी पार्टी के आगर वर्जन समझते हैं तो आम आदमी पार्टी का कहना यह है कि M.C.D. की जो पांच करोड से उपर के जो फैसले लेने होते हैं वो इस्टेंडिंग कमेटी के द्वारा लिए जाते हैं और स्टेंडिंग कमेटी का गठन ही नहीं हुआ यह इनका कहना है आम आदमी पार्टी का इसलिए जब गठन नहीं हो पाया तो लोगों को बच्चों को किताबे मिली नहीं यह आम आदमी पार्टी का कहना है अब यह हुआ कि भाई standing committee का गठन क्यों नहीं हुआ standing committee सबसे मलब बहुत पावरफुल committee होती है इसका गठन क्यों नहीं हुआ तो आम आदमी पार्टी का कहना है यह इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि लगी साहब ने गलत दोगों को नॉमिनेट कर दिया इसलिए standing committee का गठन नहीं हो पाया फॉर्म नहीं हो पाई इसलिए सारी चीज अगर mcd के commissioner भी हमसे request कर देते तो हम यह issue करा देते हैं सारी किताबें बच्चों को मिल जाती है order कर देते हैं तो दोस्तों अगर बच्चों को किताबें नहीं मिल पा रही है दिल्ली की सरकार आमादमी पार्टी की mcd में ruling आमादमी पार्टी की बैस हम दिक्कत कहां पर है कि अरे mcd के commissioner कोई विदेश में थोणा रहते हैं आप उनसे बोलो आपको रिक्वेस्ट करने की बात आप करो आप से रिक्वेस्ट करते इससे बच्चों का भविश्य तो नहीं खराब होता आप बच्चों के साथ क्यों खिलवाल कर रहो है आप जेल में गय हो तो उसका को कोड में हो अप कोड में अपनी लड़ाई लड़ोगे अपने अगर कुछ नहीं किया है तो आप वहां से बिल्कुल क्लिंचीट अपको मिल जाएगी अगर आपने कुछ किया है तो आपको सजा भी होनी चाहिए और जो आपने उससे अगर कुछ कमाया है जो अभी आपको मि पर भी बच्चों का तो बविशनी खराब होना चाहिए। आप जब आये थे, आमान्वी पार्टी जब सत्ता में आई थी, तो इनका क्या कहना था? यही सब तो कहना था कि हम भ्रष्टाचार नहीं करेंगे। लोगों के भ्रष्टाचार को ही दिखा कर तो यह इन्हों ने अ लेकिन जब मुख मंत्री बन गये तो आपको लोगों के भले कहीं तो काम करना था जरूर आपने अच्छे काम कियोंगे तभी आप तीन बार बने अधर वाइस आप बनते नहीं तो सर इस बार भी कर देते बच्चों के भविश्य के साथ खिलवाल क्यों कर दो और मंत्री विगैरा सब हैं आप जएल गए इस इस्तीफा देना इफकर बनते अपने सारे काम से रूप से चलाते हैं अच्छे रूप तरीके से कम से कम प्रदेश की जनता है वह तो परशान न ह.' काम तो चल रहे होते । आप खुड सूचिए जेल के अंदर से कैसे सरकार च कैसे लिए जाएंगे तोब बी डिस्यान लें एक डिस्यान करते हैं सब्सक्टिन करते हैं उसको Разos करते हैं ताके लोगों को भला कुछ हो सके आप ऐसे कैसे भला होगा दोस्तों अब आपको को एक चीज़ और बताते हैं जो अर्बिन केजरिवाल जी के एक केस चल रहा है कि इनको जमानत कैसे मिले यह जेल के अंदर से सरकार कैसे चलाइए तो इनको क्या स्तीफा देना चाहिए इसके लिए इसी सोमवार को कोड में सुनवाईए हाई कोड में अब यह देखना बड़ कोड के उपर है कोड क्यार निर्णा लेता है उस पर सब अपने को पता लगेगा मंडे को लेकिन नैतिकता को मोरेलिटी को देखते हुए क्योंकि अर्वेंद केजरिवाल को जो पब्लिक में इनका पर्सेप्शन है कि यह बहुत ही इमानदार है मोरेली बहुत हाई ग्राउ सब्सक्राटी में और भी नेत्रत करने वाले लोग होंगे जिनकी लीडर सी पच्छी होगी उनको सीट पर डालना चाहिए ताकि वह बैठें और लोगों के बारे में सोचें जो भी फाइलिये रुकी होई है उन पर वो सुनवाई करें आगे लगी सरका जो भी साथ लेना हो हो उनके पास भीजें ताकि लोगों के चीज़ों को कप्लीट कर सकें लोगों को उसका फाइदा हो सरकार लोगों के फाइदे के लिए होती है उनके विकास में बाधा बनने के लिए सरकार नहीं होती है सरकार का काम ही होता है कि लोगों के लिए चीज़े अच्छी करें जो अगर उलजी हुई चीज़ हैं उनको सुल्जाएं यह सरकार का काम होता है प्राइम रिस्पॉंसिबिल्टी होती है तो उमीद है भगवान के जिवाल जी को सद्व दे दे और वो कुछ अच्छा करें प्रदेश के लिए अगर इन्होंने पहले कुछ अच्छा किया है तो और कि अफिर जनता दो हैं पांगा साल भात तो ट्रस लेती है अगर कुछ थो का तप फिर जनता थो समझागी अभी तक अच्छा किया होगा तब जनता नहीं समझ में आएगा तो कुछ जनता सूच लेगी ठीक है दोस्तों अब इस पर जो भी और development आएगी तो मैं आपके वीडियो ले कराऊंगा अभी तो दोस्तों बस इतना ही है धन्यवाद